दोस्तों आप कल्पना कीजिए कि नाइन्टीज़ के युग में सोशल मीडिया तो था ही नहीं, जैसा कि आप जानते हैं, ना तो इतना इंटरनेट का चलन था, ना एंड्रॉयड मोबाइल थे, ना Facebook थी, ना व्हाट्सअप था, ना यूट्यूब था, कुछ भी नहीं था। हमारे मनोरंजन के कुछ सीमित संसाधन उस ज़माने में हुआ करते थे, जैसे हमारा रेडियो है, हमारा दिल्ली दूरदर्शन है और कुछ एक दो चैनल और आ गए थे जिन पर हम उस ज़माने की गानों की झलकियाँ सुना करते थे और सुनकर हम ऑडियो कैसेट लेने के लिए म्यूजिक सेंटर पर भागा करते थे। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि उस ज़माने में इतना सोशल मीडिया नहीं था, लेकिन उस ज़माने में यदि कोई ऑडियो कैसेट वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए, समझ रहे हो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड क्या कहते हैं, जिसमें नाम आ जाए तो समझ लेना कि उस युग में, उस युग की चीज़ों में कितना पावर, कितना दम हुआ करता था। अभी आपने देखा होगा लॉकडाउन में जब एक बार फिर से रामानंद सागर जी की रामायण पुनः प्रसारित हुई थी तो उसने भी वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि उस ज़माने की चीज़ों में दोस्तों बहुत पावर हुआ करता था और इस ज़माने की चीज़ें उनके आगे कहीं पर भी नहीं लगती। आजकल कौन सी फिल्म आती है, कौन सा गाना आता है, कब आता है, कब चला जाता है, कौन देखाता दोस्तों पता ही नहीं चलता। और वर्ल्ड रिकॉर्ड तो कोसों दूर की बात होती है दोस्तों। तो आज हम जो ऑडियो कैसेट आपको दिखाने वाले हैं, वैसे हमारी सीरीज जो स्टार्ट है उसका नाम है म्यूजिक हिट्स ऑफ उन्नीस सौ संतानवे। उन्नीस सौ संतानवे की जितनी भी ऑडियो कैसेट हैं इस सीरीज में हम सम्मिलित करेंगे और फाइनली हमने पंद्रह ऑडियो कैसेट दिखाई हैं जो कि सबसे ज़्यादा बिकी थी। तो आज हम वो ऑडियो कैसेट आपको दिखाने वाले हैं जो कि हर घरों पर, हर दिलों पर राज करती थी, जिसने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था और इस एल्बम के सिंगर को रातों रात सुपरस्टार बना दिया था। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ altaf raja की tum to thehre pardesi की ऑडियो कैसेट की। तो आज हम यही ऑडियो कैसेट आपको दिखाएंगे, साथ में गानों की झलकियां सुनाएंगे और इसका रिव्यू करेंगे। तो वीडियो एंड तक देखना। यदि आप भी altaf raja के दीवाने हैं तो आपको आज का वीडियो बहुत अच्छा लगेगा और कहीं ना कहीं आप उन्नीस सौ संतानवे के उस स्वर्णिम दशक में लौट जाएंगे, जिस दशक में रातों रात venus कंपनी की tum to thehre pardesi की कितनी कैसेट बिकी थी, सत्तर लाख। जी हाँ, सत्तर लाख ऑडियो कैसेट बिकी थी, जिसने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज किया हुआ है और अभी भी वो नाम है। जी हाँ दोस्तों, अभी भी वो नाम है। तो चलिए आज का ये शानदार और बेहतरीन वीडियो शुरू करते हैं और ले चलते हैं आपको सन उन्नीस सौ संतानवे के ऑडियो कैसेट के ज़माने में और करते हैं altaf raja की tum to thehre pardesi का म्यूजिक भरा रिव्यू। तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं कि उन्नीस सौ संतानवे में वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज करने वाली यही वो कैसेट है। Finally Raja Babu Naisarai YouTube channel पर tum to thehre pardesi की दो ऑडियो कैसेट हैं, दोनों दोस्तों मास्टर नहीं है लेकिन रेगुलर हैं। कहीं ना कहीं आपकी पुरानी यादें ताज़ा करने के लिए ये दो कैसेट काफ़ी हैं। ये कैसेट दोस्तों इतनी ज़्यादा बिकती थी, इतनी ज़्यादा बिकती थी दोस्तों मैं बता नहीं सकता। ओरिजिनल के साथ साथ में डुप्लीकेट कैसेट भी बहुत ज़्यादा उस ज़माने में बिकती थी, तभी इस ऑडियो कैसेट ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था। चलिए सबसे पहले ये वाली कैसेट आपको दिखा देते हैं। तो देख सकते हैं आप पोस्टर कितना शानदार है, tum to thehre pardesi का आमिर खान और करिश्मा कपूर का फोटो ये राजा हिंदुस्तानी से लिया गया था। उस ज़माने में इस फिल्म का एक गाना धूम मचाया करता था, परदेसी परदेसी जाना नहीं। साथ में यहाँ पर altaf raja का एक बहुत ही प्यारा फोटो, venus का लोगो, यहाँ पर लिखा है tum to thehre pardesi, singer altaf raja, और म्यूजिक दिया था मोहम्मद सैफी नियाजी ने। जी हाँ, मोहम्मद सैफी नियाजी ने। और इधर देखने पर venus का लोगो, यहाँ पर लिखा है हिंदी में tum to thehre pardesi. बैक साइड में देखें तो इस ऑडियो कैसेट में दो और तीन टोटल पांच गाने हैं। गाने बड़े ही प्यारे हैं और बड़े ही लेंथ वाले हैं, लंबे लंबे गाने हैं, जैसा कि आपने सुने भी होंगे। साइड ए में है दो गाने, साइड बी में है तीन गाने, पर गाने जितने भी हैं ना सुपर डुपर हिट हैं, वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाले गाने हैं। इधर देखने पर इसकी पैकिंग है मई 2001 की और उस ज़माने में इसकी कीमत थी पैंतीस रुपये। और यहाँ पर मोहम्मद सफ़ी नियाजी का फ़ोटो भी आप देख सकते हैं, जो कि संगीतकार थे। ठीक है, चलिए अब आपको इसकी कैसेट दिखा देते हैं। तो ये रही tum to thehre pardesi की venus कंपनी पर आई एकदम ओरिजिनल रेगुलर कैसेट। जी हाँ, रेगुलर कैसेट है ये, मास्टर कैसेट नहीं है, लेकिन आवाज़ बहुत ही शानदार है। ये साइड भी है venus का लोगो, ये साइड ए है, यहाँ पर भी venus का लोगो। इसकी रील अभी भी बहुत ही प्यारी है। चलिए पोस्टर दिखाते हैं आपको। यदि हम पोस्टर देखें तो फाइनली कुछ इस प्रकार का पोस्टर है फ्रंट साइड से देखने पर, जैसा कि आप देख सकते हैं। और बैक साइड में देखें तो यहाँ पर लिखा है tum to thehre pardesi अंग्रेजी में और हिंदी में लिखा हुआ है। इसके सिंगर थे altaf raja, जैसा कि आप जानते हैं। और गाने किस किस ने लिखे थे उनके नाम यहाँ पर लिखे हैं, जैसे कि जमील मुजाहिद, अब्बास दाना, कासिर उल जाफरी, इसके बाद ज़हीर आलम। ठीक है, और म्यूजिक था मोहम्मद सफ़ीर नियाज़मी का, मोहम्मद सफ़ीर नियाजी का इसमें था म्यूजिक। तो चलिए फिर आपको सुना देते हैं altaf raja की वही कैसेट के गानों की झलकियाँ जिसने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था। साइड ए का पहला गाना सुपर डुपर हिट गाना, धूम मचाने वाला गाना, हर जगह यही गाना सुनाई देता था उस ज़माने में, जैसा कि आपको याद होगा। गाने के बोल हैं tum to thehre pardesi साथ क्या निभाओगे, सुबह पहली गाड़ी से घर को लौट जाओगे। और इस गाने को लिखा है ज़हीर आलम ने।
tum to thehre pardesi साथ क्या निभाओगे, सुबह पहली, सुबह पहली।
साइड ए का दूसरा गाना है उस ज़माने में धूम मचाने वाला गाना। गाना बहुत ही प्यारा है। गाने के बोल हैं आवारा हवा का झोंका हूँ आ निकला हूँ पल दो पल के लिए। और इस गाने को लिखा है कासिर उल जाफरी ने। जी हाँ, कासिर उल जाफरी ने इस गाने को लिखा है।
आवारा हवा का झोंका हूँ, आ निकला हूँ पल दो पल के लिए।
चलिए साइड बी की बात कर लेते हैं। तो साइड बी का पहला गाना है, गाने के बोल है दोनों ही मोहब्बत के जज्बात में जलते हैं। ये गाना भी बहुत ही शानदार है। गाने को लिखा है अब्बास दाना ने।
दोनों ही मोहब्बत के जज्बात में जलते हैं, वो बर्फ पे चलते हैं।
साइड बी का दूसरा गाना है बहुत ही प्यारा, मेरी याद आई जुदाई के बाद। गाने को लिखा है काशिर उल जाफरी ने।
मेरी याद आई जुदाई के बाद।
साइड बी का तीसरा गाना शानदार गाना है ओ यारो मैंने पंगा ले लिया, और गाने को लिखा है जमील मुजाहिद ने।
बस यूं ही डार्लिंग कह दिया है यारो मैंने पंगा ले लिया। यारो मैंने।
तो दोस्तों अभी आपको मैंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाली ऑडियो कैसेट tum to thehre pardesi के पांच छोटे-छोटे गानों की झलकियां सुनाई। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि कौन से गाने आपको पसंद आए। वैसे तो इसके पूरे ही गाने सुपर डुपर हिट है, फिर भी यदि आपको कोई पसंद आया तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, पर कमेंट ज़रूर करना और वीडियो को लाइक करना। पोस्टर भी दिखा दिया आपको और ओरिजिनल मास्टर कैसेट भी दिखा दी। अब हमारे पास एक कैसेट और है जो है वीनस कंपनी की। इसके बाद वीनस कंपनी पर बहुत सारी altaf raja की एल्बम आई थी, जैसा कि आप जानते हैं, दो दिल हारे, दिल का हाल सुने दिल वाला, दिल के टुकड़े हज़ार हुए, वो इस प्रकार की बहुत सारी एल्बमें आई थी और सारी एल्बम सुपर डुपर हिट रही थी। चलिए ये वाली कैसेट और देख लेते हैं। ये कैसेट आप देख लीजिए, पोस्टर बिल्कुल सेम है, altaf raja का फोटो, tum to thehre pardesi, सारी जानकारी। यहाँ पर भी tum to thehre pardesi. और ये जो पोस्टर है ना, ये मास्टर कैसेट का पोस्टर है, लेकिन कैसेट मास्टर नहीं है क्योंकि इसमें दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे की पैकिंग है, लेकिन कैसेट दोस्तों रेगुलर है, जैसा कि आप देख भी सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि उन्नीस सौ संतानवे में वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज करने वाली altaf raja की tum to thehre pardesi का म्यूजिक एल्बम आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना और ऐसी वीडियो प्रतिदिन शाम के सात बजे देखने के लिए आप Raja Babu Naisarai यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे दबा लेना। तो चलिए फिर मिलते हैं कल शाम के सात बजे उन्नीस सौ संतानवे में आई किसी अगली ऑडियो कैसेट के नए रिव्यू के साथ। जब तक यूं ही आप नाइन्टीज़ के दशक के गाने सुनते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।